हेलो गाईज, वेलकम टो आट चैनल सिक्स आलाइंस, सिक्स आलाइंस में आपका बहुत बहुत स्वागत हैं और आज हम भारतिय सम्वीदान की सिरीज केता है तो वो प्रस्तावना से सम्भावित जितने भी महात्वपुण प्रश्णे उनके बारे में देखेंगे जो कि आगा में प्रतिक्त प्रश्णे कोंड से महात्वपुण होगे और यह सम्भावित प्रश्ण भी होगे और होफुली आपने प्रस्तावना की ठीओरी वाले क्लास अच्छे सिली होगी और इसमें जितने भी महात्वपुण सम्भावित प्रश्ण बनेंगे या जिनसे स सम्द्द संफुर्ण सत्याफ्र्म्हा Hefollowky पूपले सारे लेक्स आपको पसंद्द होंगे अगर कोई बाक्ति बीशो सोजा हो तो वह विश्टै आप कमेंट बॉक्स मेंंfreemation कर सकते हैं यह सेसन चाहित है क्यमारे यूटुम से कौन से होते हैं तो हमारा डेली करंट अफेर का सेसन होता है जो mcq based होता है इस वह पांच बजे होता है दूसरा डेली करंट अफेर के सेसन होता है जो सुबह 6 बजे होता है यह descriptive होता है पॉलिटिक का कोर्स हमारा alternative days पर चलता है Tuesday Thursday और Saturday उस पर 9 बजे होता है और weekly mcq revision होता है जिसमें कि हम पूरे सब्ता के महतोपूर्ण प्रशनों का संक्लन करके उसमें revision कराते है यह परतिक रभवार को तो पर 12 बजे होता है और हमारा जनरल हिंदी का सेसन होता है Monday to Saturday तो पर 12 बजे और जिसमें भारतिय समविदान की प्रस्तामना कितने प्रकार के न्याई सोतंतरता और सम्मानता का उले कि अगया है ठीक है बेसिकली हम कई बार पढ़ते हैं प्रस्तामना को लेकिन इसमें से कुछ मादोपूर्ण ऐस प्रकार के सवाल करिए आगे से पीछे या पीछे से आगे के दर यह सारे तथी आदोनी जाए तो एक बार हम देख लेते हैं भारतिय समविदान की उप्रस्तावना कोई देख लेते हैं इसमें लिखा हुए कि हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण परबुतु संपन अब यहां पर यह जो वर्ड लिखे हैं इनका भी आपको ध्यार में रखना है क्योंकि यह पिछले कई एक्जाम्स में यह कि यहां से पुट भी हुआ है कि जो संपूर्ण प्रबुतु संपन देदेंगे उसके बाद में लोग तंत्रात्म गंडराजी देदेंगे फिर समाजवादी फिर पं है तो पहला सवाल यही से यहां से बनेगा लेकिन इससे पेले ध्यार रखना है कि एक लोग दो था C भारत सब्द का उलेक कित्ती बार क्या गया दो बार ठीक है इसका विध्यानक ना हो सकता है किसे एक्जाम्स में यह क्युस्ण है वो रिपीट भी हो जाए तो पहला हो जाएका संपूर्ण परबुतु संपन ठीक है दूसरा है समाजवादी ठीक है तीसरा पंथ और चौता है लोकतंतरात्मक घंडाजी अब यहाँ पर बात की जाए तो मैंने दो को समाजवादी और पंथ निर्पेक्षा इन दोनों के रेड में क्यों कर रखा है तो इसका मतलब यह है कि यह मूल समवीधान में जब प्रस्ता होना थी उस समय तो नहीं थे लेकिन बाद करने के लिए उसके समस्त नाग्टिकों को ठीक है यहां से वो नियाय की बात इस्टार हो की और क्यूसर में हमसे पूछा गया था कि कितने परकार के नियाय की बात की गई ठीक है तो नियाय के तहत पहला हो जगा समाजिक नियाय ठीक है आर्थिक नियाय और राजनितिक नि पहला हो गया के लिए ठीक है दूसरा है सोतंतरता की बात की गिए विचार ठीक है अभिवेक्ति विश्वास धरम और उपासना की सोतंतरता है पहला हो गया विचार दूसरा अभिवेक्ति तीसरा विश्वास चोथा धरम और पांसवा उपासना की सोतंतरता है यनि यहां पे स सोतंतरता है वो पांच प्रकार के दीगी है ठीक है के लिए अब बात करनी है समानता की सोतंतरता हो गया अब बात करनी है समानता की समानता यह परतिष्टा और अवसर की समानता परतिष्टा और अवसर यह एक परतिष्टा की समानता है दूसरी अवसर की समानता है ठीक है तो इसका परे tillे खहां जिससी साफसे मारा विकल्प नुम्बर 3 यानि सहो इसका सही उत्तर होगा. ठीकश है? यहां पर इस तरह से आपको कियुषन को हल करना है। जिससे की साथ की साथ इस कियुषन के FACTS भी हल जाए। और अदर हमने देखा कि कुछ वर्ड आएंगे तीन चार जिनको है वो अरेंज करने के लिए बोलेंगे तो पहला वर्ड आएगा संपूर्ण परबुतो संपूर्ण ठीक है दूसरा समाजवादी तीसरा और पंतर पेक्ष और चौता है लोगतंत्रात्मक गंट राजी अब यहां पे चीज यह ध्यान रखने है कि समाजवादी और पंतर पेक्ष है वो बाद में जोड़ेगे ना कि मूल सम्विधान के समय प्रस्तावना में नहीं थे और एक वर्ड और है जो की अखनत है जो मैं य हुआ है यह चीज के ध्यान में रखना है एक और हम थोड़ा सा आगे का भी पट लेते कि उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट की एकता और अखनता को शूर निश्यत करने वाली बंदूता बढ़ाने के लिए द्रण्श सकलब होकर इस समविधान सभा में आज 26 नौ सम्मिधान की प्रस्तावना ठीक है तो इस सम्मध्य जितने भी शवाल थे देख लिए तो यहां पर विकल नंबर है वो सही हो जाएगा ठीक है और यहां से इतनी ही पॉसिबिलेटी है भारति सम्मिधान की प्रस्तावना से जो महतोपूर्ण प्रशना अगर बनेगा यहां तो यहां पर एक उद्देश्य प्रस्ताव लाए गया था ठीक है उद्देश्य प्रस्ताव इसके बार में सुना ही होगा उद्देश्य प्रस्ताव अब इन से समझत क्या कि दो चीजे आती है एक तो इसमें आता है कि स्वाल जिसमें कन्फिज होना होता है कि प्रस्तुत कप कब किया गया और पारित कब किया गया ठीके तो हम देखते हैं कि प्रस्तुत कब किया गया यह एक प्रस्तुत एक पारित तो इनकी दोनों की डेट अलगे तो यहां पे प्रस्तूत है वो पहले किया था है जाइशती बात है तो प्रस्तूत किया गया था इसको 13 दिसंबर 13 दिसंबर 1946 को है वो इसको प्रस्तूत किया गया अब यह पारीत कब हुआ तो यह पारीत वह था प्रस्तुत अगर बात की जाए तो 13 दिसमर 1946 होगा और पारित कब के अगर तो 22 जनौवरी 1947 होगा ठीक है अब यहाँ पे जो केश्वानन्द भारती केश है केश्वानन्द भारती केश ठीक है अब यहाँ पे दीखिये चीज़ यह है कि जो प्रस्तावना हैं यह सम्विधान के मूल धांचे के तैते मूल धांचे के तैते मूल धांचे के तैते मूल धांचे के तैते में इसका मतलब यह हो जाके कि आप प्रस्तावना में संसोदंद कर सकते हैं लेकिन जो सम्विधान के बेसिक स्ट्रक्चर है उसको वो हानी नहीं प वैसा कोई भी संसोतना आप नहीं कर सकते हैं यह ना केबल प्रस्तावना के लिए बलकि पूरे संविधान में किसी भी प्रावदान के लिए यही चीज होती है ठीक है तो इस चीज का है वो त्यान में रखना है अब बात करते हैं नेक्स स्वाल की तो समाजवादी और पंथ निर्पेक्शावद भारती संविधान की प्रिस्तावना में किस संविधान संसोतन के दुबारा सामिल किया गया अब यहां पर बात करें हमने पीछे देखे थे कि जो कौन-कौन से वर्ड हो में हाइलेट करें कि एक बार फिर दुबारा देख लेते जो संविधान संसोतन वादा 42 ठीक है 1976 में तो उसमें तीन वर्ड जोड़ेगे थे ठीक है समाजवादी दूसरा पंथ निर्पेक्श और एक था अखड़ यह तीनों के तीनों है वह 40 सेकेंड अमेंडमेंट और यह इसको है वह मिन्नी संविधान भी का जाता है इस चीज का ध्यानक न क्योंकि बहुत सारे वह संसोतन हुए थे इसके तहत तो मिन्नी संविधान भी इसको बोला जाता है तो अगर बात की जाए कि समाजवादी और पंध निर्पेक्श कौन से संसोतन भार सामिल के गए तो इसका विकल्पो का 20 है 42 में संविधान संसोतन भार है इसको सामिल किया गया और पहुत सारे जब संविधान संसोतन ऐसे हुए थे जो की संविधान के लिए साही नहीं थे अगर उनको है वह पापसा ही करने के लिए वो जो अधिकार को मूल अधिकार से विधिक अधिकार बना दिया ठीक है मूल अधिकार से विधिक अधिकार बना दिया इसको हम जनरेल यह कहते हैं कि संपतिक अधिकार को हटा दिया संपतिक अधिकार को हटा दिया नहीं संपतिका अधिकार है लेकिन उसको मूल अधिकारों की श्रेणी से हटा कर है वो विदिक अधिकारों की श्रेणी में है उसको डाल दिया गया यह चीज है ना कि हटा दिया गया ठीक है तो समाजवादी और पंत निर्पेक शब्द भारती सम्विधान की प्रस्तावना में और इसके साथी अखंड तागो भी 46 अमेंडमेंट, 42 अमेंडमेंट ये 1976 में हुआ था, इसके तहते वो सामिल किया गया था, ठीक है, ये चीज के लिए, उसके बाद में बात करते हैं, ने विचार की सोतंतरता तो है, जायर सी बात है, ठीक है, विश्वास की सोतंतरता भी है, जायर सी बात है, और विचार परकट करने या नि, अपने को अभीवेक्ति करने की भी सोतंतरता प्राप्त है, लेकिन आर्थिक सोतंतरता कहीं पर भी उलेक नहीं किया गया, आर्थिक सो सोतंतरता ही थे हैं जिसमें कहीं पर भी आर्थीक सोतंतरता का उलेकर नहीं किया यहां पर इस तरह से आप डिजाइन किरके अच्छे से यह चीज को याद करना है कि एक प्रस्तावन आप पढ़ लीजे उसको अच्छे से समझ लीजे कि कौन सा पॉइंट से कौन सा क्यूशन पूर्टर होगा ठीक है उसके बाद में बात करते हैं भारतिय सम्विधान में कौन से भाग को सम्विधान के आत्मा कहा जाता है ठीक है अब यहां पे किसी का कोटेशन है वो नहीं है ठीक है सीधा पूचा कि भारतिय सम्विधान के आत्मा किसको कहा जाता है ठीक है तो यहां पे तो उत्तर हो जाएक प्रस्तावना लेकिन इसमें कभी कभार है पूट ऐसे हो जाता है कि अमबेड कर ठीक है अमबेड कर के अनुसारे भारतिय समविधान के आत्मा क्या है तो वो जाएगा आर्टिकल 32 समविधानी को अप्चार होगा अधिकार जिसके तहता आप रेटे लगा सकते हैं ठीक है जि पांच परकार कि आप रेटे आर्टिकल 32 के सेद लगा सकते हैं अब 32 के रेटे लगा जाती है वो supreme court द्वारा है लगा जाती है ठीक है इसमें फैक्ट और भी जाल लेते हैं कि आर्टिकल 226 भी होता है ठीक है जिसके तहती है वो high court है वो Rakete लगा सकता है अब यहाँ पे रे इसका है वो व्यापक छैतर है रेट जारी करने में इसका छैतर व्यापक है अब रेट जारी करने में हाई कोट का छैतर व्यापक कैसे है तो हाई कोट के छैतर में बात की जाए तो हाई कोट मूल अधिकारों के साथ साथ अन्य अधिकारों पर भी है रेट जारी कर सकता है ले लेकिन हाई कोट है वो मोल अधिकारों के साथ अन्य अधिकारों के सम्मद में भी है वो रेट जारी कर सकता है ठीक है तो यहाँ पर अपने बात की थी कि भारतिय समविधान की आत्मा के सीधा प्रशन पूछा है तो तो उत्तर हो जाएगा प्रस्तामना लेकिन अगर परते हमारे YouTube session कौन सा कब होता है डेली करण्ट अफेर का session होता है जो कि MCQ based होता है सुबह पांच बजे होता है डेली करण्ट अफेर के session descriptive होता है सुबह छे बजे होता है पोलिटी का कुर्स मारा alternative days पर चलता है Tuesday, Thursday और Saturday उसमेर 9 बजे होता है और weekly MCQ अफेर को है बादार मानकर उसमें कुछ महत्वपून परशनों का संगलन करके वो revision करोते है यह परते एक रभिवार को दोपेर 12 बजे होता है और Monday to Saturday दोपेर 12 बजे हमारा सामने हिंदी का session होता है अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राबनी के अब लिए सब्सक्राब लीजे और ज्यादर सज्यादर दोस्तों के साथ share करें अगर आपका कोई भी सुझाव होता आप comment box में mention कर सकते हैं आप अब Instagram पे follow कर सकते हैं और Telegram पे follow कर सकते हैं तैंक यू फॉर वाचिंग कर दो सकते हैं